जय श्री कृष्ण मित्रों मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 9 अप्रैल 2022 शनिवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व भगवान शनिदेव की कृपा से आज 12 में से सात राशियां भाग्यशाली रहेंगी। इन सात राशि वालों में आज है वृषभ, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, मकर और कुंभ राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशियों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज चैत्र मास शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है, शनिवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत पुनर्वसु नक्षत्र से होगी और मिथुन राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल छह बज के दो मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के छह बज के तिरयालीस मिनट पर होगा। आज राहु काल प्रातःकाल नौ बज के बारह मिनट से आरंभ होकर के प्रातःकाल दस बज के अड़तालीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा पूर्व दिशा में। तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। पूर्व दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो आज उड़द खा करके या अपने इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ अतिश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा प्रातःकाल ग्यारह बज के सत्तावन मिनट से आरंभ होकर के दोपहर बारह बज के अड़तालीस मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। इस मुहूर्त में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज कामकाज में अच्छी सफलता आपको मिलने वाली है। आपकी मेहनत और भाग्य का साथ हर तरह से उत्तम आपको मिलेगा। आर्थिक स्थिति भी बेहतर रहेगी। व्यावसायिक रूप से चीजें सुचारू रूप से चलेगी और आपको अच्छी प्रगति मिलेगी। आज कारोबार में वृद्धि के योग हैं। आज आपका स्वास्थ्य भी पहले से काफी अच्छा रहेगा। आपकी मनोरंजन के साधनों की तरफ रुचि ज्यादा रहेगी। आज आपको भाग्य का साथ अस्सी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव को शमी पत्र अर्पित करें।
मिठाई का भोग लगा करके शनिदेव के नाम मंत्रों का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आपके संपर्क अच्छे लोगों से स्थापित होंगे, जो आपको कार्य में सफलता प्राप्ति के लिए सहायक और मार्गदर्शक रहेंगे। आपके लिए नए मित्र उज्जवल भविष्य में सहायक होंगे। नए क्षेत्र में उद्यम करते समय और नए सहयोगियों से बातचीत करते हुए अपने शब्दों और विचारों का चयन सोच समझ करके करें। आज भाग्य का साथ आपको पूरी तरह से मिलेगा। काफी लोगों से आज वार्तालाप होगी, मधुर संबंध आपके बनेंगे। आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात एक काले वस्त्र में काले उड़द रख करके शनिदेव के मंदिर में दान करें। यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज के दिन अपने से बड़ों और सज्जन व्यक्तियों का आदर सत्कार करने में आप आगे रहेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। आपके सामने आने वाली कठिनाइयां अपने आप गायब हो जाएंगी और रुके हुए कार्य भी तेजी से आगे बढ़ेंगे। आज आपकी प्रतिभा से आपका भाग्य जागृत होगा और आपको सभी कार्यों में सफलता के योग बनेंगे। निजी संबंधों में संवेदनशीलता देखने को मिलेगी, इसलिए आज सोच समझ करके बोलें। आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में सरसों के तेल का दान करें। यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज दिन की शुरुआत कर्क राशि के लिए बेहतर होने वाली है। आप जिस किसी भी कार्य को अपने हाथ में लेंगे उसमें आप सफल रहेंगे। दूसरों के साथ मिलकर के किए गए कार्यों में भी अच्छी सफलता के योग हैं। आप रचनात्मक उद्देश्यों में इनका पूरा उपयोग करने में सफल भी रहेंगे। व्यापारिक क्षेत्र में आप कुछ विपरीत स्थितियों में दृढ़ता से निपट पाएंगे। आज स्वास्थ्य भी आपका बेहतर रहेगा। दूसरों के साथ मधुर व्यवहार आपका बना रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ तिरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में अनाज का दान करें, श्रीफल अर्पित करें, यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह।
सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आपको भाग्य का भी साथ मिलेगा। आपका अपने मित्र और परिचितों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। इस समय में आपके लिए किसी नई व्यापारिक योजना पर कार्य करने के लिए समय बेहतर है। नए काम और नौकरी बदलने के लिए समय बेहतर है। नौकरी ढूंढने वालों को अच्छा परिणाम मिलेगा। आप अपनी कार्य योजनाओं को अपनी इच्छा के अनुसार पूरा कर पाएंगे। आज आपको भाग्य का साथ छिहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में सरसों के तेल का दीपक जलावें और भगवान शनिदेव को मिठाई का भोग अर्पित करके यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आपका व्यवहार बड़ा ही सौम्य रहेगा। व्यवहार में परिवर्तन दूसरों के लिए चर्चा का विषय आज हो सकता है। अपने स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही बिल्कुल नहीं बरतें। आर्थिक रूप से पूर्व में किए गए कठिन परिश्रम का इनाम आपको मिल सकेगा। आप आज कामकाज में मन लगा करके काम करेंगे और किसी अपने की सहायता से ही आपको अच्छा धन लाभ हो जाएगा। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में काले वस्त्र में का सवा किलो काले उड़द रख करके दान करें। यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज के दिन चुस्ती फुर्ती के साथ अपने प्रत्येक कार्य को बहुत ही आसानी से पूरा कर पाएंगे। विद्यार्थी वर्ग को परीक्षा प्रतियोगिता में सफलता के योग हैं। आज थोड़े से प्रयास से या बिना प्रयास के भी धन प्राप्ति के योग बनेंगे। भाग्य इस समय आपके साथ रहेगा, अतः किसी नए कार्य को करने या योजना बनाने के लिए अति उत्तम समय है। नौकरी आदि में किसी की सहायता से कुछ नया सीखने का अवसर मिलेगा। मन में भी प्रसन्नता देखने को मिलेगी। माता पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। आज आपको भाग्य का साथ बानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव को शमी पत्र अर्पित करें, मिठाई का भोग लगावें, यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक।
वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपको भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा। कार्य क्षेत्र में अच्छा दिन व्यतीत होगा। घर में अतिथियों के आने के कारण घर का माहौल काफी अच्छा रहेगा और आपका पारिवारिक जीवन परिवार के सभी सदस्यों के साथ आनंदमय और आरामदायक रहेगा। आपके मन में अपने गुरुजनों और बड़े बुजुर्गों के लिए आदर सत्कार की भावना आज होना चाहिए। यह आपके लिए काफी फायदेमंद रहेगी। आज आपको भाग्य का साथ बयासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में स्टील की कटोरी में सरसों के तेल का दान करें। यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज के दिन अपनी बुद्धिमत्ता और चतुराई का परिचय देते हुए अपने कार्यों को आसानी से पूरा कर पाएंगे। वाणी में आपकी मधुरता रहेगी, जिसके कारण अपने मित्रों और रिश्तेदारों से संबंध में मधुरता बढ़ेगी। जीवन साथी के साथ थोड़ा समय बिताएं, उनकी समस्याओं को ध्यान से सुनने और भावनाओं को बेहतर तरीके से समझने से संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। आज आपके घर में कोई शुभ मांगलिक कार्य संपन्न हो सकता है। आज आपको भाग्य का साथ छिहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव को शमी पत्र अर्पित करें, पंचमेवा का भोग लगावें, यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज बेवजह किसी से मनमुटाव हो सकता है, इसलिए आज संबंध सभी से मधुर बनाए रखें। स्वास्थ्य के लिहाज से देखा जाए तो आज आपका स्वास्थ्य बेहतर होगा। शरीर में चुस्ती फुर्ती बनी रहेगी। नौकरी हो या व्यवसाय, आज अच्छी सफलता के योग हैं। व्यापारियों के लिए कुछ प्रतिष्ठित सौदे हो सकेंगे। आज दाम्पत्य जीवन में भी मधुरता बनी रहेगी। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में सरसों के तेल का दान करें, अन्न का दान करें, यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा।
आज अपने शत्रुओं को अपने ऊपर हावी बिल्कुल नहीं होने दें, बल्कि उनको परास्त करने में भी आप सफल आज रहेंगे। आज भाग्य का साथ मिलने वाला है। परिवार और मित्रों के साथ घूमने फिरने की योजना आप बना सकते हैं। आज व्यावसायिक वर्ग महत्वपूर्ण सौदा कर सकते हैं। आज का दिन स्वास्थ्य के लिहाज से काफी अच्छा है। आज आपको भाग्य का साथ छियानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दस है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में सरसों के तेल का दान करें और अन्न का दान करें। यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों अथवा चालीसा का पाठ करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन कामकाज के लिए बेहतर है। आज आर्थिक स्थिति भी बेहतर बनी रहेगी, लेकिन अचानक खर्चे भी आपके बढ़ सकते हैं। वैवाहिक जीवन सुखद और अनुकूल रहेगा। पारिवारिक जीवन सुखमय रहेगा। आज आप अपनी चतुराई का प्रमाण देते हुए कार्य में सफल रहेंगे। नौकरी करने वाले लोगों को भी सीनियर्स द्वारा प्रशंसा होगी। आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में काले वस्त्र में सवा किलो काले उड़द रख करके दान करें, लोहे का दान करें, यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।